नमस्कार दोस्तों, इनकी वर्तमान आयु 42 इयर्स है और ये मैन्युफैक्चरिंग का काम करते हैं। इन्होंने काफ़ी बड़े सपने देखे थे, बड़ा साम्राज्य क्रिएट करने के सपने देखे थे, पर इनको धन रेखा का साथ नहीं है और साथ में राहु रेखाएं भी काट रही है। तो वर्तमान समय इनके लिए उपयुक्त नहीं है। ये किस तरह से कैसे कैसे समय इनका चलेगा वो सारी चीज़ें इनके हाथ में देखते हैं। ये काफ़ी मेहनती व्यक्ति होंगे, बहुत चौड़ा पाम है तो बहुत ज़्यादा मेहनती होते लोग। इनको रेगिस्तान में भी भेज दो तो वहाँ से भी पानी निकाल कर, मीठा पानी निकाल कर लाएंगे, इतने मेहनती होते ये लोग। तो ये एक प्लस पॉइंट है। अंगूठा काफ़ी है छोटा, तो स्ट्रांग व्यक्तित्व तो नहीं होगा, पर स्ट्रांग विचार धारा जरूर होगी, क्योंकि मांसल है, अपने हितों की रक्षा करने वाले होंगे। फैलेंस सारे सपाट है तो बिजनेस माइंडेड होंगे, और जो ऑलरेडी है। उंगलियां बहुत छोटी है तो बहुत फास्ट निर्णय लेने वाले होते हैं और हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहती है। उंगलियां मोटी है, साथ में अंदरूनी मंगल भी अच्छा है, तो शरीर में एनर्जी व्यक्ति की बहुत ज़्यादा रहती है। सूर्य की उंगली बड़ी है तो बहुत ज़्यादा हिम्मती स्वभाव व्यक्ति में पाया जाता है। कष्ट में भी व्यक्ति अपना जीवन जीता है, जब अगर आपकी सूर्य की उंगली बड़ी होती है तो। और जेब में पचास हज़ार और पचास लाख की रिस्क लेनी हो तो ऐसे लोग ले सकते। छोटी उंगली फर्स्ट फैलेंज तक नहीं पहुंची तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति कहीं ना कहीं कमज़ोर होता है। अब इनके क्लोजअप की ओर चलते हैं। बुध पर्वत पर देखें तो जब भी आपको बड़ी लाइनें दिखे, वर्तमान समय इनके लिए योग्य नहीं है, पर ये एक समय आएगा ये अच्छे खासे समृद्ध बनेंगे और सारे संकेत इनके हाथ में इस तरह के हैं। हाँ, पर थोड़े साल इनको तकलीफ है ही है जीवन में। तो ये कंडीशन इनके हाथ में दिख रही है, पर ये रेखाएं हंड्रेड परसेंट इनको समृद्ध बनाएगी। पहली चीज़, जब यहाँ पर दबा हुआ रहता है बुध क्षेत्र तो व्यक्ति को अपने मन की बात नहीं कर पाता, चाहे बिजनेस मीटिंग में हो, चाहे परिवार के साथ बैठा हो, और वहाँ से निकलने के बाद याद आता है मुझे ये चीज़ बोलनी थी, ये रह गई।
यहाँ पर ये पार्ट जब उभार रहता है बुध का, तो नाम के प्रति व्यक्ति को ज़्यादा जिज्ञासा रहती है। एक सनलाइन भी बनी हुई है जो लगभग उम्र पचास के आसपास से एक्टिव हो रही है, या फिर कंफर्टेबल इनकम इनके जीवन में आएगी पचास के आसपास से। और यहाँ पर एक विद्या रेखा भी है। जब ये रेखा होती है तो व्यक्ति को बेसिक नॉलेज अच्छा खासा होता है और बेसिक नॉलेज के कारण व्यक्ति अपने जीवन में विकास भी करता है और लोग इनको पूछ पूछ कर काम करते हैं। अब ये लाइन देखी, मैंने इनको पूछा कभी जीवन में इंपोर्ट एक्सपोर्ट किया है, तो इन्होंने यस कहा। भविष्य में कोई ऐसा काम होगा जो विदेश से धन प्राप्त करवाएगा या आया जैसा काम, किसी और के प्रोडक्ट को सेल करना, जैसे मारुति का सर्विस स्टेशन, नाम मारुति का, गाड़ी मारुति की, और उस पर सर्विस देकर पैसा कमाना, यानी किसी और के प्रोडक्ट को बेचना या किसी और के प्रोडक्ट के लिए हमें सर्विस देना, या विदेश से धन प्राप्ति के, और इनके हाथ में विदेश से धन प्राप्ति के योग ज़्यादा उज्जवल दिख रहे। ये जो मैन्युफैक्चरिंग कर रहे वो एक्सपोर्ट भी ये कर सकते हैं। तो इस तरह की कोई ना कोई लाइन इनके जीवन में बनेगी और बुढ़ापे में अच्छी खासी इनकम ये करेंगे। और कब से इनकम किस तरह से होगी वो धन रेखा पर आएंगे तब उसके बारे में निष्कर्ष करेंगे। यहाँ पर देखें तो एक रेखा जुपिटर की ओर जा रही है। ये चार लाभ दिखाती है, सरकारी लाभ, पॉलिटिकल लाभ, व्यक्ति जो भी कार्य करता है वो बड़े स्तर का करता है। चौथा, ससुराल पैसे वाला या शादी के बाद ससुराल पैसे वाला बनता है। चार में से किसी को चारों लाभ मिलते, किसी को तीन, किसी को दो और किसी को एक। अब इनके जुपिटर माउंट को देखें तो जुपिटर माउंट पर एक लाइन, दो लाइन और ये तीसरी भी लाइन हम पकड़ सकते हैं। ये चार लाभ दिखाती है। पामिस्ट्री एस्ट्रोलॉजी में ध्यान जाता है, मल्टीपल इनकम के स्रोत क्रिएट होते, सेवाभावी होते, खाली पैसा कमाना नहीं जाते, कोई ना कोई सेवा का कार्य भी ये जीवन में करते हैं। चौथी चीज, व्यक्ति धार्मिक बनता है। तो ये चार लाभ इनके हाथ में शो हो रहे और जुपिटर माउंट मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा है। तो पारिवारिक और सांसारिक सुख व्यक्ति को अच्छा जीवन में प्राप्त होता है।
अंदरूनी मंगल काफ़ी अच्छा उभार है। इस तरह का अंदरूनी मंगल हो तो शरीर में एनर्जी एक स्पोर्ट्स पर्सन या सैनिक की तरह होती है। हाँ, इनको टीनेज में और जवानी में अपशब्द बोलने की ज़्यादा आदत रहती है, पर धीरे धीरे कम होता है, एकदम निकलता नहीं, पर शरीर की एनर्जी भरपूर रहती है। बाहरी मंगल तो बहुत ज़्यादा अच्छा है, बहुत ज़्यादा हिम्मती स्वभाव के होंगे ये, और जब किसी से मिलते होंगे तो एनर्जी के साथ मिलते होंगे। तो ये सारा एडवांटेज इनके हाथ में है। चंद्र पर्वत को देखें तो ये पार्ट थोड़ा सा दबा हुआ है। ये जब दबता है तो व्यक्ति बातें ज़्यादा करता है, ये भी एक माइनस पॉइंट पाया जाता है। और इनकी जीवन रेखा को देखें तो जो बड़ा फोटोग्राफ्स है उसमें भी नीचे का पार्ट दिख नहीं रहा है, वहाँ अंधेरा आ गया है। अगर ये रेखा ऐसे होती है तो ट्रैवलिंग ज़्यादा करती है, और इस तरह की अगर fish sign बनती है नीचे की तरफ जॉइंट होकर, तो व्यक्ति के संतान विदेश में जाकर पढ़ते या कमाने जाते और फिर बुढ़ापे में आना जाना होता है। अब इनका फुल फोटोग्राफ था, उसमें भी ये नीचे का पार्ट दब गया, शो नहीं हो रहा। अब मनी ट्रायंगल देखिए कितना बड़ा है, थोड़ी सी हल्की लाइनों से बना है, खर्च का पैमाना ज़्यादा रहता है, पर ये जब भी पैसा कमाएंगे बड़े पैमाने पर कमाएंगे, काफ़ी बड़े पैमाने पर पैसा इनके जीवन में आएगा। और इन्होंने जो कहा था कि बड़ा साम्राज्य क्रिएट करना है, तो ये पॉसिबल होगा, पर वो कब होगा वो धन रेखा और जीवन रेखा से इनको पता चलेगा। और इस तरह की अगर जीवन रेखा चलती होगी तो ऐसे लोगों का विकास अपने जन्मस्थल से दूर होता है, ये भी देखा जाता है। शुक्र पर्वत भी अच्छा खासा है और स्क्वायर बने हुए तो प्रॉपर्टी के योग भी इनके जीवन में बनेंगे। और शुक्र पर्वत पर कोई प्रॉब्लम नहीं है, अच्छी खासी मोटी रेखा है तो लग्जरियस लाइफ मिलेगी, पर वर्तमान समय इनके लिए काफ़ी कष्टपूर्ण है, काफ़ी कष्टपूर्ण। और शुक्र अच्छा होता है और साथ में जुपिटर, तो पैसे का सुख, पारिवारिक सुख, सांसारिक सुख व्यक्ति को अच्छा प्राप्त होता है। अब इनकी हृदय रेखा को देखें तो शनि पर्वत से ही शुरू हो रही है, तो इनमें तीन तरह के गुण पाए जाते हैं। सुबह उठते ही पैसा कैसे कमाना, उसकी तरफ ध्यान जाता है, और ध्यान जाने के कारण व्यक्ति ज़्यादा पैसे कमाता भी है। सेकंड, कामुक भावना, और थर्ड, कभी-कभी फिजिकल बनते हैं, यानी हाथ पैर उठाते, ये भी माइनस पॉइंट इनके जीवन में रहता है। और यहाँ पर हृदय रेखा थोड़ी सी डार्क है तो झंझटें जीवन में जरूर रहेगी। और यहाँ पर एक ब्रेक लग रहा है तो ये उम्र लगभग पैंसठ के आसपास इनके जीवन में कोई ऐसी घटना घटेगी जिससे इनका हृदय थोड़ा सा व्याकुल होगा थोड़े समय के लिए, और उसके बाद भी सिंपल से चालू रहे। और ये रेखा होती है तो माँ बाप का ख्याल रखने वाले होते हैं, और ये फ्लट लाइनें होती है तो व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूँढने की कोशिश करता है। अब माइंड लाइन को देखें तो जो इन्होंने कहा कि बड़ा साम्राज्य करने की पूरी इच्छा थी, और जिस व्यक्ति की माइंड लाइन जुपिटर से शुरुआत होती है उस व्यक्ति को कहीं ना कहीं महत्वाकांक्षी होता है और अपनी महत्वाकांक्षा पूरी भी करता है। और ये रेखा चलकर ऐसे ऊपर की तरफ देख रही है तो पैसा कमाने का कोई ना कोई भारी गुण इनमें पाया जाता है, पर इनको फिलहाल धन रेखा का जरा भी साथ नहीं है, इसके लिए ये तकलीफ उठा रहे। और यहाँ पर एक ब्रेक है। अब ये फोटोग्राफ थोड़ा सा क्रॉस में है तो एग्जैक्ट उम्र निकालना तो थोड़ा सा तकलीफदायक है, फिर भी कोशिश करते हैं। ये उम्र होगी छत्तीस के आसपास, कोई ना कोई ऐसी घटना घटी होगी इनके जीवन में, उसके बाद ये जीवन के प्रति सीरियस बने होंगे, क्योंकि यहाँ पर माइंड लाइन पर ब्रेक है और ये रेखा सीधी चलकर नीचे की तरफ जा रही है। तो जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी थोड़े से धार्मिक भी बनेंगे, बाहर वालों के लिए उत्तम होंगे, पर घर में किसी एक व्यक्ति को ज़्यादा बोल बोल करते होंगे। ये एक माइनस पॉइंट इनमें रहेगा। अब जीवन रेखा पर देखें तो एक अट्ठाईस के आसपास एक राहु रेखा ने काटा है, एक छत्तीस के आसपास राहु रेखा ने काटा है, एक थर्टी सेवन के आसपास हो सकता है कोई नियर एंड डियरर की भी डेथ हुई हो। उसके बाद थर्टी नाइन के आसपास एक राहु रेखा ने काटा है, थर्टी नाइन के आसपास, एक फोर्टी वन के आसपास और एक फोर्टी थ्री के आसपास। ये इतनी राहु रेखा इनको डिस्टर्ब कर रही है। उसके बाद कोई राहु रेखा इनके जीवन रेखा को काट नहीं रही है और जीवन रेखा चलकर थोड़ी सी चंद्र पर्वत की ओर जाती है। ये चाहेंगे तो विदेश में भी अगर सेटल होना चाहे तो ये हो सकते हैं, क्योंकि इनको फेट लाइन का यहाँ पर साथ मिला हुआ है और जीवन रेखा काफ़ी उत्तम है। अब इनकी धन रेखा को देखें तो जिस व्यक्ति की धन रेखा जीवन रेखा से शुरुआत होती है तो ऐसे लोग सेल्फ मेड होते हैं, यानी खुद के बलबूते पर लड़ाई लड़ते और किसी का सहारा नहीं लेते और खुद के बलबूते पर आगे बढ़ते। ये धन रेखा पर एक उम्र लगभग ट्वेंटी नाइन थर्टी के आसपास राहु रेखा ने काटा। हो सकता है ये राहु रेखा ट्वेंटी नाइन के आसपास हो, इस पीरियड में कोई या ट्वेंटी एट के आसपास इनको कोई ना कोई तकलीफ का सामना करना पड़ा होगा।
उसके बाद ये छत्तीस तक चली और बाद में एकदम लाइट हो गई। और यहाँ से एक और व्यवसाय इन्होंने शुरू किया होगा जो अभी फ़िलहाल इनको साथ नहीं मिल रहा है। ये पूरी फैली हुई धन रेखा है। इसको दूसरा फोटोग्राफ में बहुत अच्छी तरह से हम देखेंगे। एक कोई ना कोई कामकाज इनका शुरू होगा, ये यहाँ पर ये शुरू होगा लगभग उम्र 43 के आसपास, पर ये 46 के आसपास से थोड़ा सा ग्रोथ करना चालू होगा। एक नया कामकाज इनका शुरू होगा, ये उम्र लगभग 46 के आसपास से, और ये पूरी विदेश से धन प्राप्ति की ओर, या जो मैंने शुरुआत में बताया उस तरह से, और ये हल्की हल्की चलकर लगभग 50 के आसपास से स्ट्रांग हो रही है, यानी 50 के आसपास से इस व्यवसाय में भी ग्रोथ मिलेगा और ट्रिमेंडस ग्रोथ मिलेगा। और इस रेखा पर जो अभी वर्तमान में कर रहे उसके जो उतार चढ़ाव है उसके बारे में हम और एक क्लोजअप है उस पर चलते हैं। ये देखिए, ये यहाँ पर इस पार्ट तक कंप्लीट सूजन भरी रेखा है। ये पीरियड होगा लगभग इनके जीवन का 43 तक का पार्ट। उसके बाद दो साल इनको, दो से ढाई साल इनको थोड़ी सी शांति मिलेगी। जो अभी ये व्यवसाय कर रहे कहीं ना कहीं थोड़ी सी ग्रोथ दिखेगी और एक इन्वेस्टमेंट भी इनके जीवन में होगा लगभग 44 के आसपास। उसके बाद वापस दो ढाई साल के बाद वापस इनकी धन रेखा इतनी बुरी तो नहीं बन रही है, पर यहाँ से यहाँ तक यानी उम्र 49 तक इनके जीवन में वापस ये रेखा कहीं ना कहीं खर्च का पैमाना बढ़ाएगी। और उसके बाद ये सीधी चलकर लगभग 56 55 तक स्टॉप हो रही है। पर उसके पहले जो इन्होंने यहाँ से जो व्यवसाय शुरू किया होगा वो 52 53 से अच्छा खासा चलकर आगे बढ़ेगा और ये रेखा भी ग्रोथ देगी जो ऊपर की तरफ जा रही है, और बाद में ये इस रेखा का भी साथ मिलेगा। तो ये इस तरह का इनके जीवन में अप डाउन्स रहेंगे। पर वर्तमान समय तो इनके लिए काफ़ी कष्टपूर्ण है। 36 37 के बाद तो इनकी हालत काफ़ी पतली हो रही होगी, क्योंकि ये पूरी फैली हुई है रेखा, ये देखिए, और उस पर भी कहीं ना कहीं छोटे मोटे कट आ रहे, और ये यहाँ तक तो कंप्लीट है। उसके बाद ये दो ढाई साल का पीरियड थोड़ा सा व्यवस्थित जाएगा, फिर ये वापस तीन चार साल परेशानी देगी और उसके बाद ये ग्रोथ मिलेगी। पर उसके पहले कहीं ना कहीं दूसरी इनकम इनके जीवन में स्टार्ट हो जाएगी।
तो ये कंडीशन इनके जीवन में रहने वाली है। आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।